नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हाल ही में Rahul Gandhi अपने अग्निपथ पर विदेश के दौरे पर गए थे। लंदन दौरे पर पहुंचे Rahul Gandhi ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में मोदी सरकार और भारत की लोकतंत्र की जमकर आलोचना की थी। इस यात्रा के जरिए Rahul Gandhi का देश विरोधी एजेंडा भी सामने आया था। संसद में भी जमकर बवाल मचा था और अब एक बार फिर से Rahul Gandhi अपने देश विरोधी एजेंडे के साथ ब्रिटेन के बाद America दौरे पर जा रहे हैं। खबरों के मुताबिक Rahul Gandhi 31 मई को 10 दिनों के लिए America जाएंगे, जहां पर वो न्यूयॉर्क के Madison Square Garden में लगभग 5000 भारतीयों के साथ rally भी करेंगे, साथ ही कई कार्यक्रमों में हिस्सा भी लेंगे। तो ब्रिटेन के बाद Rahul Gandhi अपने किस एजेंडे के तहत America जा रहे हैं, आज इसी पे चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
ब्रिटेन के बाद अब Rahul Gandhi America जाकर क्या रायता फैलाएंगे?
देखिए, America जाने का मकसद ही डेमोक्रेसी बचाओ अभियान है। जिस तरीके से पिछली बार ब्रिटेन गए तो ब्रिटेन में जो इनके विदेशी पार्टनर थे उन्होंने आयोजित किया, जितनी भी बैठकें की सारे के सारे सवाल पहले से निर्धारित थे कि किस मुद्दे पर कैसे चर्चा करनी है और कहां ले जाकर भारत को बदनाम करना है, क्योंकि बात की शुरुआत वहां से होती है जहां पर Rahul Gandhi का इंटरेस्ट नहीं बल्कि मजबूरी बन गई है, यानी कि डेमोक्रेसी कैसे चल रही है। हिंदुस्तान के अंदर डेमोक्रेसी की जड़ें America और ब्रिटेन से बहुत पुरानी है। भले ही आधुनिक इतिहासकारों ने, वामपंथी इतिहासकारों ने डेमोक्रेसी America और यूरोप से उधार लेकर यहां बता दिया गया है। यह आधुनिक काल की बात नहीं है, प्राचीन काल से भारत में डेमोक्रेटिक व्यवस्था थी। चाहे वैदिक काल के सभा समिति और विदथ की बात कर लें जहां पर चुनाव होते थे, या वैशाली का वो गणतंत्र देख लें जहां पर चुनाव होते थे, ये तरीके से कबीला का प्रधान बनाया जाता था चुनाव के माध्यम से, गणतंत्र की व्यवस्था थी। लेकिन वो सारी चीजें अब इन लोगों ने, मतलब कांग्रेस की सरकार बनी, कांग्रेस ने इतिहास को फिर से नए तरीके से लिखा और लिखवाया, और उसमें भारत के हर मामले में जो हमारा स्वर्णिम काल था उसको अंधेरा यानी कि डार्क एज बना दिया गया। और इसी आधार पर जब शुरुआत हुई ब्रिटेन दौरे की तो इन्होंने सबसे पहले डेमोक्रेसी को बदनाम किया कि भारत में अल्पसंख्यकों के अधिकार सुरक्षित नहीं है। अब ये लोग भारत के अंदर सुरक्षित नहीं हैं तो यहां पर डेमोक्रेसी कैसे बचेगी। उसके बाद जो इन लोगों ने संवैधानिक संस्थानों पर सवाल उठाए थे, ये ब्रिटेन में जिस तरीके से भारत को बदनाम करने की कोशिश की, उसका कुछ दिन के बाद परिणाम देखने को मिला। जर्मनी सामने आया, फ्रांस सामने आया, कुछ और देश सामने आए। ब्रिटेन के साथ साथ America में भी एक वर्ग विशेष ने लगातार कोशिश की कि भारत को बदनाम किया जाए डेमोक्रेसी के मामले में। और Rahul Gandhi को जब सजा हुई, कोर्ट से दो साल की सजा दी गई, तो उसमें भी इन देशों से प्रतिक्रिया आई कि Rahul Gandhi विक्टिमाइज किए गए हैं, Rahul Gandhi को ऐसे सजा तो दी गई है, वो जबरदस्ती उनके सही बोलने पर उनकी ईमानदारी की सजा है। ये कोशिश की गई बताने की, लेकिन America की जहां तक बात है वहां भी यही राग अलापा जाएगा जिसकी पृष्ठभूमि पहले ही तैयार की जा रही है। Rahul Gandhi यात्रा का ऐलान करते हैं, उसके आसपास America से एक रिपोर्ट आती है और ये रिपोर्ट धार्मिक स्वतंत्रता के लिए आती है, जिसमें भारत में बताया जाता है कि भारत में तो धार्मिक स्वतंत्रता केवल एक धर्म के लिए है, हिंदुओं के लिए है, हिंदुओं का वर्चस्व है। कभी भी America ये नहीं कहेगा कि वहां पर क्रिश्चियनिटी का वर्चस्व कैसे है, वहां दूसरे वर्ग, दूसरे संप्रदाय, धर्म के, मजहब के लोगों के साथ कैसा व्यवहार किया जा रहा है, सड़क पर चलते हुए सिख की हत्या कर दी जा रही है, ये बात वहां नहीं बताया जाता है। लेकिन Rahul Gandhi की यात्रा से पहले ये जो रिपोर्ट आई है, सवाल Rahul Gandhi से इस पर भी पूछा जाएगा कि कैसे हिंदुस्तान में अल्पसंख्यकों को प्रताड़ित किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है। इनके पास तो पूरी लिस्ट है और ये बताएंगे कि अखलाक की हत्या जो हुई वो भी हिंदू ने संगठित तौर पर की। ये किसी भी क्लैश की बात बताएंगे, लेकिन ये नहीं बताएंगे कि कन्हैया लाल की हत्या कैसे हुई, ये नहीं बताएंगे कि प्रवीण नेतारू की हत्या कैसे हुई। इस बात का उदाहरण इनके पास नहीं होगा। लेकिन America की बात जहां तक है तो एक पुरानी बात भी याद आती है कि कैसे इन लोगों ने एक ऐसा वर्ग तैयार किया है America में जो कि प्योर कांग्रेस समर्थक है। वो वर्ग चाहता है कि भारत में कांग्रेस की सरकार हो, कमजोर सरकार हो और America का वर्चस्व बरकरार रहे। इसकी शुरुआत भी वो न्यूक्लियर डील के समय हुई थी जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे और इन्होंने America के साथ यूएन को साथ में लाकर बुश के टाइम में एक संधि की थी और उसमें उस न्यूक्लियर डील के साथ साथ हुआ कि पूरे विश्व में जैसे America दावा करता है कि हम डेमोक्रेसी की सुरक्षा करेंगे, वैसे ही इन लोगों ने भी दावा करना शुरू कर दिया। यूएन डेमोक्रेटिक फंड बनाई गई।
लेकिन उस यूएन डेमोक्रेटिक फंड में अंत तक लगभग हर साल 100 करोड़ के, के आसपास रकम मनमोहन सिंह की सरकार ने दी और ये रकम हर साल दी जाती थी डेमोक्रेसी बचाने के लिए। मनमोहन सिंह ने कैंपेन भी किया, महासभा की बैठक में एक सौ छियानवे देशों से अपील की कि आप लोग इस फंड में पैसा दें। लेकिन जैसे ही 2014 में सरकार बदली, सरकार ने, मोदी सरकार ने यह समझ लिया कि ये यूएन का खेल है। तब तक मनमोहन सिंह लगभग 500 करोड़ रुपया यूएन डेमोक्रेटिक फंड में दे चुके थे, जो कि पूरे दुनिया में डेमोक्रेसी बचाओ अभियान करने वाले लोगों के एक संस्था थी, जो कि अलग-अलग जगहों पर, जो जॉर्ज सोरोस की बात होती है, इसके ऑर्गेनाइजेशन को भी उस यूएन डेमोक्रेटिक फंड से फंडिंग होता है। और ऐसे ऐसे कई एनजीओ हैं जो डेमोक्रेसी बचाने का अभियान चलाते हैं, यूएन डेमोक्रेटिक फंड से उसको पैसा दिया जाता है। वो पैसा कांग्रेस के माध्यम से दिया गया, जो कि सरकारी पैसा था। मोदी की सरकार आई और 5 सालों में इन्होंने जो 100 करोड़ से ज्यादा हर साल दिया जाता था उसको घटाते हुए 25 करोड़ कर दिया। अब जो डेमोक्रेसी बचाने वाले, डेमोक्रेसी बचाओ अभियान का हिस्सा जितने एनजीओ हैं, उसको तो ये लगेगा कि जब भारत इस फंड में जो 150 करोड़ देता था 25-50 करोड़ दे रहा है, तो दूसरे जो छोटे देश हैं वो कितना पैसा देंगे। ये अभियान तो इसी तरीके से दिया जाता है जैसे चंदे दिए जाते हैं, तो अनाउंस किया जाता है स्टेज से कि इन्होंने 500 रुपया दिया। अब दूसरे लोग प्रेरित होते हैं कि जब वो 500 दे सकता है तो 250 तो हम दे ही सकते हैं। लेकिन अगर कोई बड़ा इंसान, बड़ा व्यक्ति 500 के जगह 200 रुपया दे तो दूसरे लोग 10-10 20-20 रुपया देना शुरू करेंगे।
मतलब इस अभियान के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं Rahul Gandhi.
बिल्कुल। और वो जो समर्थक वर्ग है, विदेशी पार्टनर इनका है, जिन्होंने करोड़ों रुपया खाया है, ये लोग अब Rahul Gandhi के लिए बैटिंग करने के लिए उतर चुके हैं। अब ये पहले ब्रिटेन गए, अब America जा रहे हैं, 2024 की पृष्ठभूमि तैयार कर रहे हैं। अब धीरे-धीरे विदेशी मीडिया भारत को बदनाम करने की कोशिश करेगी और अरब में Rahul Gandhi के समर्थन में बातें चलेगी। Rahul Gandhi के सारे इंटरव्यू उसी तरीके से चलेंगे जैसे कि ब्रिटेन वाला चला था। और Rahul Gandhi का एकमात्र एजेंडा है कि जितना भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर भारत को बदनाम करो, ये बदनाम करो कि यहां पर मुसलमान सुरक्षित नहीं है, संवैधानिक संस्था सुरक्षित नहीं है। कर्नाटक में जो जीत हुई है, उस जीत में भी ये लोग मानते हैं कि जो ब्रिटेन में जाकर बोले, जो भारत जोड़ो यात्रा के समय इन लोगों ने बदनाम किया, सिर्फ और सिर्फ संवैधानिक संस्थानों पर सवाल उठाए, नफरत के बाजार की बात करते हैं, यानी कि हिंदुस्तान में नफरत पैदा हो रहा है। जो वर्ग पैदा ही नफरत के साथ हुआ है, उस वर्ग को ये शांति दूत कहते हैं। जिन लोगों ने पूरे दुनिया में एक जहन्नुम बना के रखा है, जो जो मुस्लिम कंट्री है हर जगह पर आतंकवाद है, आपसी संघर्ष है, गृह युद्ध की स्थिति है, उस मुस्लिमों को हिंदुस्तान में इन लोगों ने शांति दूत बना दिया है। और जो कौम पूरी दुनिया में इस बात के लिए फेमस है, हिंदू, कि जो सबसे ज़्यादा सहनशील होता है, कहीं भी ऐसी घटना में शामिल नहीं होता है, हिंसात्मक प्रवृत्ति नहीं है, उसको ये नफरती कौम बोलते हैं। तो Rahul Gandhi का यही एजेंडा है कि 2024 से पहले यूरोप और America में घूमो, वहां अपने विदेशी पार्टनरों को वाइब्रेट करो और भारत को बदनाम करने की कोशिश करो।
लेकिन क्या Rahul Gandhi का ये एजेंडा सक्सेस हो पाएगा?
देखिए, Rahul Gandhi का एजेंडा अगर सक्सेस हो जाए तो ये देश के लिए दुर्भाग्य की बात है, लेकिन अभी ऐसा लगता नहीं है कि हिंदुस्तान में ऐसे लोगों की संख्या इतनी बढ़ गई है कि Rahul Gandhi पर विश्वास कर सके, America और यूरोप पर विश्वास कर सके। अभी भी हिंदुस्तान में 50 से 60% लोग ऐसे हैं जो प्योर मोदी के सपोर्ट में सामने आएंगे। Rahul Gandhi कितना भी प्रोपेगेंडा फैला लें, उसका असर नहीं पड़ने वाला।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो Rahul Gandhi का पिछला विदेश दौरा काफी चर्चा में रहा था और उम्मीद है America का दौरा भी काफी चर्चा में रहेगा, क्योंकि Rahul Gandhi के एजेंडे के तहत America जा रहे हैं। एजेंडा साफ है और एक्सपोज भी हो चुका है। देखना होगा America जाकर Rahul Gandhi क्या नया रायता फैलाते हैं और कैसे देश को बदनाम करने का काम करते हैं, क्योंकि Rahul Gandhi के मुताबिक तो भारत का लोकतंत्र खतरे में है, यहाँ उन्हें बोलने नहीं दिया जाता। अब देखते हैं जहां बोलने दिया जा रहा है वहां जाकर क्या कुछ बड़ा बयान देते हैं। आज के हमारे शो में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।